नमस्कार दोस्तों, आज इकतीस अगस्त और 31 अगस्त को एक बार एक नए वीडियो के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। अभी हम लोग रुचि सोया इंडस्ट्री के रिज़ल्ट के रिगार्डिंग इस वीडियो पे हम लोग चर्चा करेंगे कि अभी तक लगभग सारे कंपनियों का रिज़ल्ट आ चुका, बट रुचि सोया का अभी हम लोगों को रिज़ल्ट देखने को नहीं मिला। तो इसकी रिज़ल्ट की डिले क्यों हो रही है, इसी के रिगार्डिंग रुचि सोया इंडस्ट्री के मैनेजमेंट ने जो बातें कही हैं उसे एनएसई और बीएसई दोनों जगहों पे अपने स्टेटमेंट को अपलोड किया है और उसी स्टेटमेंट के हिसाब से हम लोग को पता चलेगा कि अभी तक रुचि सोया इंडस्ट्री का रिज़ल्ट क्यों नहीं आया। तो अभी हम लोग इस वीडियो पे देखेंगे दोनों ही, एक बार चौदह तारीख को ही, चौदह अगस्त को इसके लिए मीटिंग हुई थी, उसमें क्या बातें हुई और आज फिर उन्हें चौदह के बाद आज तीस तारीख को एक फिर से UPDATE आया है, उसी दोनों UPDATE को मैं इस वीडियो पे चर्चा करूंगा। तो काफ़ी सारी बातें रहती हैं स्टॉक मार्केट पे स्टॉक के रिगार्डिंग, जो कि हर इंडिविजुअल एक बिजी पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं होता है कि सारे स्टॉक के बारे में कौन सी न्यूज़ कब कहाँ क्या बात हो रही है ये पता करना और इसे ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल होता है। और स्टॉक मार्केट में एक टेक्निकल एनालिसिस और फंडामेंटल दोनों ही तरीके से स्टॉक को जज करके स्टॉक को बाई या सेल रेटिंग दी जाती है। लेकिन एक न्यूज़ भी एक ऐसा इम्पैक्ट है जो कि स्टॉक को ऊपर और नीचे करता है और काफ़ी स्ट्रांगली, चाहे वो डाउन साइड रहे चाहे अप साइड रहे, ये न्यूज़ के बेसिस पे काफ़ी मूवमेंट हम लोगों को देखने को मिलता है। जैसा कि हम लोग येस बैंक देख सकते हैं, हम लोग डीएचएफएल देख सकते हैं, रिलायंस इंडस्ट्री देख सकते हैं और अभी नेस्ले इंडिया को देख सकते हैं। नेस्ले इंडिया का क्या टेक्निकल चार्ट नहीं है, लेकिन नेस्ले कंटिन्यूअसली अप ट्रेंड में जा रहा है। और इसके रिगार्डिंग मैंने आज से पाँच दिन पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया था कि नेस्ले इंडिया अब नहीं रुकने वाला, काफ़ी ऊपर तक जाएगा। क्यों? क्योंकि नेस्ले नेस्ले में आपको ये पता होगा या नहीं है कि नेस्ले इंडिया अब निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक बन जाएगा। सत्रह अक्टूबर को, सत्रह सितंबर को ये डेट फाइनल किया गया है। और एच आपका इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस को एनएसई के निफ्टी फिफ्टी के इंडेक्स से बाहर निकाला जा रहा है। तो ये न्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, जिसे ट्रैक करना काफ़ी मुश्किल होता है लोगों के लिए। तो हमारा चैनल इसी के रिगार्डिंग वर्क करता है, तो आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है। आपको जो भी स्टॉक के रिगार्डिंग न्यूज़ रहेगी वो आप तक पहुंच जाएगा। तो चलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ले। इस वीडियो पे अभी हम लोग चलते हैं न्यूज़ पे क्या बात है, तो वीडियो पे बने रहें।
तो देखिए हम लोग ये जो एनएसई और बीएसई दोनों को ये फाइल किया गया, आप यहाँ पे देखिए BSE limited Bombay stock exchange and NSE national stock exchange दोनों को ये 16 अगस्त को ये पीडीएफ फॉर्मेट पे आपका अपलोड किया गया था ये डॉक्यूमेंट, और ये रुचि सोया का ही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मेरे चैनल पे किसी तरह का कोई भी जो भी मैं कंटेंट लेके आता हूँ हंड्रेड परसेंट जेन्युइन रहता है। मैं हंड्रेड परसेंट नहीं भी लूँ तो नाइन्टी नाइन परसेंट तो आप बोल ही सकते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट बोलना काफ़ी इफ़ेक्टिव नहीं होता। तो आप इसको पूरी तरीके से विश्वास कर सकते हैं। ये दोनों एक्सचेंजेस पे अपलोड है, आप जाके देख सकते हैं। क्या बातें हुई थी, तो outcome outcome of a board meeting held on fourteen August, चौदह तारीख को एक बोर्ड मीटिंग हुई थी और सोलह तारीख को ये अपलोड किया गया था। तो यहाँ पे बातें क्या हुई थी, वीडियो पे बने रहे, मैं दो चीज़ों को यहाँ पे कवर करूँगा। देखिए यहाँ पे this has to refers the out our letter date fourteen August in record above. यहाँ पे क्या बातें की गई कि we may again inform you that uh, a meeting was held on 14 August 2019 12.13 pm 30 pm inter alia to consider and approval approve and unaudited financial result of the company for the quarter ended 30 June 2019. The resolution professionals sought some clarifications documents on the final financial results of the company which require some times and prepares to submit. Hence the meeting was urgent. The date to adjust meeting will be informed separately. Actually में आपको पता है कि एनसीएलटी की प्रोसेस चल रही है रुचि सोया पे, और इन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट और आपका डॉक्यूमेंट पे क्लेरिफिकेशंस मांगा था और इसी के वजह से रिजल्ट में देरी हो रही थी। इन्होंने यहाँ पे कोई डेट मेंशन नहीं किया था कि किस डेट को फाइनल रिजल्ट दिया जाएगा, और अगर ऐसा होता है तो आपको इन्फॉर्म किया जाएगा, एक्सचेंजेस को बोला गया। Thank you very much, thank you. देखिए यहाँ पे रुचि सोया इंडस्ट्री, ठीक है, योर फेथफुल। ये तो थी चौदह तारीख को जो बात हुई थी मीटिंग पे, वो सोलह तारीख को अपलोड हुई थी। अभी सोलह तारीख के बाद आज इकतीस तारीख है, तो अब तक क्या हुआ, तो देखिए यहाँ पे क्या हुआ। एक चीज़, एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, वीडियो पे बने रहें। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं फिर से ये एनएसई और बीएसई को 20 तारीख को, 20 अगस्त को फिर से बातें रखी गई। क्या था ना, submission of unaudited financial results quarter ended thirty, ठीक है, तीस जून को जो क्वार्टर एंडेड क्वार्टरली जो रिजल्ट होता है उसी के रिगार्डिंग यहाँ पे देखिए बताया गया कि this has reference to you your mail date 19 August recording above. यहाँ पे भी क्या बातें हुई ना, 14 अगस्त 2000 को इन्फॉर्म कर दिया गया था, ये मैंने आपको अभी दिखाया। और इसी तरह से approve the unaudited financial result जो कि 30 जून का हो, आ, होता है क्वार्टरली रिजल्ट उस पर। और यहाँ पे फिर से वही चीज़ बोला गया कि ये क्लियरिफिकेशन अभी तक क्लियर नहीं हुआ है एनसीएलटी का, रेजोल्यूशन प्रोफेशनल का।
ठीक है, और फाइनेंशियल रिजल्ट के लिए। तो इसके लिए फिर से थोड़ा सा टाइम लग रहा, which required of a sometimes to prepare to submit, hence the meeting has adjourned, the date was the date adjourned meeting has not been decided so far. अभी तक फिर से कोई डेट फिक्स नहीं किया गया क्योंकि एनसीएलटी का प्रोसेस काफ़ी लंबा होता है और इसी बीच पे अभी इसका रिजल्ट देना, तो सारे डॉक्यूमेंट को जब तक देखा नहीं जाएगा, क्लियर क्लियर क्लियरली पता नहीं चलेगा, तब तक इसका रिजल्ट देना काफ़ी मुश्किल है और इसीलिए अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया है। तो इस स्टॉक पे अभी क्या किया जाए, इसके लिए देखिए ये स्टॉक तो काफ़ी बेहतरीन था, लेकिन अभी इस स्टॉक के साथ काफ़ी प्रॉब्लम चल रही है। और देखिए इसका पाँच दिनों का अगर चार्ट देखेंगे तो ये चार्ट चार्ट में आपको दिखेगा कि अपर सर्किट या लोअर सर्किट, यहाँ से लोअर सर्किट और फिर अपर सर्किट लगा, फिर से स्टॉक नीचे करेक्ट हुआ, फिर से अभी लोअर सर्किट में है। तो इस तरह की चीज़ें आपको अभी देखने को मिलेगी डेफिनेटली रुचि सोया पे। क्यों? क्योंकि अभी जो है वो पैसे इस पे लगा रहे हैं और थोड़ा सा मुनाफा करके इससे बाहर निकल जा रहे हैं। इसका ट्रेंड तभी आएगा जब एनसीएलटी की पूरी प्रोसेस हो जाएगी, रुचि सोया को पतंजलि के हैंडओवर कर दिया जाएगा, पतंजलि का मैनेजमेंट इस पे काम करने लगेगी। और पतंजलि का स्टेटमेंट बहुत ज़रूरी है कि कंपनी को किस तरह से रन कराएगी, क्या कंपनी का शेयर्स को डिलिस्ट करेगी या फिर कंपनी उसी हिसाब से चलेगी, क्या अभी कोई बात क्लियर नहीं है, जिसके वजह से इस पे ट्रेंड मिलना काफ़ी मुश्किल है। तो मेरे हिसाब से तो रुचि सोया पे अभी कोई भी पोजीशन बना के रखना काफ़ी अच्छी बात तो नहीं कहूँगा। बाकी पैसा ही आपकी है, मर्जी आपकी है, पैसा आप कहीं पे भी लगाएं। मेरा जो काम है वो मैं कर रहा हूँ। अगर आपको ऐसा लगता है कि इस पे पैसा लगा के हम बहुत ज़्यादा पैसा बनाएंगे तो आप डेफिनेटली इस पे पैसा लगाएं, लेकिन अभी थोड़ी सी अगर इस पे पेशेंस रखा जाए तो आगे जाके ये एक अच्छा स्टॉक बन सकता है, क्योंकि रुचि सोया इंडस्ट्री एक्चुअली में मैन्युफैक्चरिंग ऑफ एडिबल ऑयल्स है। Ruchi Soya has been ranked 175 in a top 250 consumer product companies in the global power of the consumers product industry. 2012 में इनको ये अवार्ड दिया गया था और काफ़ी अच्छा ब्रांड था रुचि सोया का। लेकिन धीरे धीरे मैनेजमेंट का डिफ़ॉल्ट और कंपनी का जो डेप्थ है, मतलब बोरोइंग जो उधार का लिया पैसा काफ़ी बढ़ने लगा और कंपनी ख़त्म हो गई। तो चलिए वीडियो पे इतना ही। रुचि सोया इंडस्ट्री के लिए रुचि सोया के जैसा ही कोई UPDATE आता है रिजल्ट का मैं आप तक पहुंचा दूंगा। इसके लिए सिर्फ आपको अपने चैनल, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना है। तो थैंक यू, इस वीडियो पे इतना ही। Thank you very much for watching this video.